Hello friend, welcome to health care hub channel. आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि पीरियड के दौरान हो सके तो शावर से नहाएँ। पीरियड के शुरुआती दिनों में यदि आप नहाते समय गुनगुने पानी से शावर ले रही हो तो आपको अपना हाइजीन बरकरार रखने में मदद मिलती है। शावर की वजह से शावर का पानी आपके शरीर के ऊपर से नीचे तक जाता है और इसी वजह से आपका मासिक धर्म का खून पानी में मिलने के बाद भी यह पैरों को छूकर बह जाता है। शावर की वजह से आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वेजाइनल इन्फेक्शन का खतरा कम हो जाता है। नहाने से पहले सैनिटरी नैपकिन हमेशा उतार लें। जब भी आप नहाने जा रही हों तो अब तब आपको सैनिटरी पैड या नैपकिन नहाते समय अपने यौन अंग पर नहीं रखना चाहिए। नहाने से पहले आपको नैपकिन निकाल कर फेंक देना चाहिए और नहाने के बाद आपको नया नैपकिन का इस्तेमाल करना चाहिए। कभी भी एक बार इस्तेमाल किया हुआ पैड का इस्तेमाल दोबारा नहीं करना चाहिए। और पीरियड के दौरान बाथ टब में नहीं नहाना चाहिए। पीरियड में अक्सर ब्लड लीकेज का खतरा रहता है और इसी वजह से अक्सर महिलाओं को अस्वस्थ महसूस होता है। जब भी आप नहाने जाएँ तब हो सके तो आपको बाथ टब का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि आपको बाथ टब में नहाना है तो आप टैम्पोन का इस्तेमाल कर सकती हैं। और नहाते समय हमेशा गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए। कभी भी मासिक धर्म के दौरान अधिक गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अक्सर अधिक गर्म पानी की वजह से शरीर में ज़्यादा गर्माहट पैदा हो जाती है और इसी के कारण हमें नॉर्मल पीरियड के बजाय हैवी ब्लड फ्लो हो सकता है। जितना हो सके उतना गुनगुना पानी आप पीरियड के दौरान ले सकती हैं। मासिक धर्म के दौरान यदि आप गर्म पानी से शावर लेती हो तो आपको मासिक धर्म का दर्द या क्रैम्प्स की समस्या कम होती है। शरीर में गर्माहट पैदा होने की वजह से महिलाओं को मासिक धर्म की पीड़ा कम महसूस होती है। साथ ही यदि मासिक धर्म में अपने अंगों को हाइजीन रखना है तो आपको सबसे पहले नहाने के पानी में एक से दो बूंदें ट्री टी ट्री ऑयल मिला लेना है और इस पानी से नहाने से शरीर पर मौजूद बैक्टीरिया निकल जाते हैं। अक्सर पीरियड में महिलाओं को इन्फेक्शन होने का खतरा अधिक होता है और यदि आपकी टी ट्री ऑयल की बूंदें पानी में मिलती हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से मुक्ति मिल जाती है। और ये भी बात बताएँ कि पीरियड में ठंडे पानी से नहाने से पीरियड का आना कम हो जाता है, यह एक गलत फहमी है। पीरियड में अपना हाइजीन बरकरार रखना सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आपको पीरियड में हमेशा दो बार नहाना चाहिए। लेकिन हाँ, बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए, आप नॉर्मल या गुनगुने पानी से नहा सकते हैं।